जय हिंद साथियों, मैं हूं संजय सिंघानिया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Singhania SBC. दोस्तों, आज मैं वर्ग दसम का संस्कृत विषय का अध्याय चौदह, जो कि पीयूषम भाग दो का जो है लास्ट चैप्टर है, जिनका नाम है शास्त्रकारा, इनसे संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना है मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं, जो कि आपको बोर्ड के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद करने वाली है। तो चलते हैं आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर जो नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलते हैं आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन आपका ये रहा कि भारतवर्ष में किसकी महत्ती परंपरा सुनी जाती है? भारतवर्ष में जो है किसकी महती परंपरा सुनी जाती है? ऑप्शन ए है पुस्तक, बी है ग्रंथ, सी है शास्त्र और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जान लीजिए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शास्त्र की महती परंपरा सुनी जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है कि वर्ग में कौन प्रवेश करता है? वर्ग में कौन प्रवेश करता है? ऑप्शन ए शिक्षक, बी है छात्र, सी है प्राचार्य और डी है लिपिक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, शिक्षक हो जाएगा राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा कि किसके छह अंग होते हैं? किसके छह अंग हैं? ऑप्शन है रामायण, बी है महाभारत, सी है पुराण और डी है वेद। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वेद। या पूछ सकता है आपको कि वेदांग कितने हैं, तो इसका भी राइट आंसर आपको हो जाएगा तब छह हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा कि छात्र किसका अभिवादन करते हैं? छात्र जो है वो किसका अभिवादन करते हैं? ऑप्शन ए शिक्षक, बी है बालक, सी है राजा और डी है छात्र। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षक को जो है छात्र लोग अभिवादन करते हैं। चलते हैं next question, question number five. Question number five आपका ये रहा कि शास्त्रकारा पाठ किस शैली में है? शास्त्रकारा पाठ जो है वह किस शैली में है? ऑप्शन है प्रश्न शैली, ऑप्शन है उत्तर शैली और ऑप्शन सी है प्रश्नोत्तर शैली और ऑप्शन डी है वार्तालाप शैली। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रश्नोत्तर शैली है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर छह। क्वेश्चन नंबर छह देखिए क्या है कि किसका व्याकरण प्रसिद्ध है? किसका व्याकरण प्रसिद्ध है? ऑप्शन है व्यास, बी है पाणिनि, सी है चाणक्य और डी है आर्यभट्ट। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाणिनि का व्याकरण जो है प्रसिद्ध है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात है कि ज्ञान का शासक कौन होता है? ज्ञान का शासक कौन होता है? ऑप्शन ए है शास्त्र, बी है विवेक, सी है ज्ञान और डी है धन। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शास्त्र है ज्ञान का शासक होता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ ये रहा कि मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? ऑप्शन ए है शास्त्र, बी है विवेक, सी है ज्ञान और डी है धन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शास्त्र जो है मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कराता है। चलते हैं next question, question number nine. Question number nine यह है कि वेदांग कितने हैं? वेदांग कितने हैं? ऑप्शन ए है तीन, बी है छह, सी है पांच और डी है चार। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छह है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस आपका यह रहा कि उच्चारण क्रिया का कौन बोध कराता है? उच्चारण क्रिया का कौन बोध कराता है? ऑप्शन है शिक्षा, बी है कल्प, सी है छंद और डी है ज्योतिष। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा जो है उच्चारण क्रिया का बोध कराता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका है कि निरुक्त के रचयिता कौन है? निरुक्त के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए है व्यास, बी है पाणिनि, सी है चाणक्य, डी है यास्क। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यास्क जो हो जाएगा निरुक्त के रचयिता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह यह है कि छंद के रचयिता कौन है? छंद के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए है व्यास, बी है पाणिनि, सी है पिंगल और डी है यास्क। तो छंद के रचयिता जान लीजिए कौन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पिंगल जो है छंद के रचयिता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह के ज्योतिष के रचयिता कौन है? ज्योतिष के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए है व्यास, सी बी है पाणिनि, सी है लगधर और डी है यास्क। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लगधर जो है ज्योतिष के रचयिता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह आपका ये रहा कि कर्मकांड के रचनाकार कौन है? कर्मकांड के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है व्यास, बी है गौतम, सी है चाणक्य और डी है यास्क। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गौतम जो है कर्मकांड के रचनाकार है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह ये रहा कि सांख्य दर्शन के संस्थापक कौन है? सांख्य दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है कनाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, कपिल जो है सांख्य दर्शन के संस्थापक है या प्रवर्तक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका ये रहा कि योग दर्शन के संस्थापक कौन है? योग दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन ए है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है कनाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, पतंजलि जो है योग दर्शन के संस्थापक हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह ये रहा कि न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन ए है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है कनाद। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गौतम जो है न्याय दर्शन के संस्थापक हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 18 कि वैशेषिक दर्शन के संस्थापक कौन है? वैशेषिक दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है कनाद। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कनाद जो है वो वैशेषिक दर्शन के संस्थापक हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 ये रहा कि मीमांसा दर्शन के संस्थापक कौन है? मीमांसा दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन ए है कपिल, बी पतंजलि, सी गौतम और डी है जैमिनी। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जैमिनी जो है मीमांसा दर्शन के संस्थापक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 आपका ये रहा कि वेदांत दर्शन के संस्थापक कौन है? वेदांत दर्शन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन ए है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है बादरायण। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बादरायण जो है वेदांत दर्शन के संस्थापक हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 21, कृषि विज्ञान को किसने लिखा? कृषि विज्ञान को किसने लिखा? ऑप्शन ए है कपिल, बी है पराशर, सी है गौतम और डी है बादरायण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी पराशर ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 आपका है कि आर्यभट्टयम नाम नामक के रचनाकार कौन है? यानी आर्यभट्ट नामक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए है कपिल, बी है पतंजलि, सी है गौतम और डी है आर्यभट्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी आर्यभट्ट ने ही आर्यभट्टयम नामक ग्रंथ लिखे थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस आपका ये रहा कि बृहत संहिता के रचनाकार कौन है? बृहत संहिता के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है कपिल, बी है पतंजलि, सी है आर्यभट्ट और डी है वराह मिहिर। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वराह मिहिर जो है बृहत संहिता के रचनाकार हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका यह रहा कि मनुष्यों को सांसारिक विषयों की आसक्ति या विरक्ति का उपदेश देता है उसे क्या कहते हैं? मनुष्यों को जो है सांसारिक विषयों की आसक्ति या विरक्ति का उपदेश देते हैं उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है शास्त्र, बी है विवेक, सी है ज्ञान और डी है धन। तो इसका राइट आंसर जान लीजिए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए शास्त्र देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन होगा और इस संस्कृत विषय का भी लास्ट क्वेश्चन होगा। चलते हैं, चरक संहिता क्या है? चरक संहिता क्या है? ऑप्शन ए है आयुर्वेद शास्त्र, ऑप्शन बी है धनुर्वेद शास्त्र और ऑप्शन सी है वास्तुशास्त्र और ऑप्शन डी है गणित शास्त्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए आयुर्वेद शास्त्र।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.